तुने किसके आनेगी खबर दी है उने, हाँ, कौन कहां से आ रहा है, हाँ, फिर तु क्या वक्वास कर रहा तो वहाँ, तुझे कुछ समझ में नहीं आया, नहीं, मुझे भी नहीं आया, पर मुझे भी ऐसा नहीं कहना चाहिए था, मुझे लग रहा है वो आदमी हमें शेर की तरह खा जाएगा, इसका मतलब तुने जो कुछ भी का वो सब जूट था, मुझे नहीं पता, पर एक चीज पक्की है, ये खेल बहुत खतरनाक हो सकता है, ये सब क्या है, ये किसी महल जैसा दिख रहा है, ये महल लगता नहीं है, मह बहुत अच्छा है ना, सच में ये तो बहुत अच्छा महल है, बिल्कुल, यहां के वातावरन को देख कर मुझे लगता है कि यहां बहुत खुशाली होगी, बाहर से ही इतना खुबसूरत लग रहा है, तो अंदर कितना खुबसूरत होगा, मैं बहुत एक्साइटेड हू पुलिस और कानून कुछ भी हो, लेकिन यहां अभी भी राजा का ही फैसला चलता है, क्या बात बोल रहे हो, हाँ अभी पता चल जाएगा, यहां पुलिस की उकुमत चलती है, राजा की, वो, तुम्हें गलत फैमी हो गई है, अबे, यहां ऐसे नहीं बात करते, बाई, यह यहां तो मस-मस लड़किया भी है, लगता है, पार्टी मीटिंग में जा रहे हैं, छुप करके चल, अती सुन्दर, कितनी खुबसूरत महिलाए हैं, देखकर मेरा तो मन खुश हो गया, सच में यहां तो बहुत सुन्दर महिलाए है, अरे तीरे बोल, वरना यह तेरे टुक किया है, हां? अजय की आवासे कहां से गुंज रही है, हां? राजा सहाब मुझे छोड़ दीजे, मैंने कुछ भी नहीं किया है, जूट बोलने वाले को कभी नहीं बख्षते हैं, यह हमारे राजी की परमपरा है, पॉली? क्या हुआ? भाई, यह हो, देखो, लगता है हमारी वे दुलाई ऐसे ही होगी, भाई, वो गाइडा क्या है, गाइड भाई, यह सब क्या हो रहा है, लगता है कोई चोरिया डाको है, है नहीं, दोके बाज है, इसे की सजा मिल रहे हैं, हां? वो देखो, सच में बहुत दर्द हो रहा है, इतना दर्द के धर्दे भी कापने लगी है, तुमने देखा वो, कैसे वो गमला थर्थर काप रहा है? भाई लोग लगता है हमारी भी धुलाई ऐसी ही होने वाली है, तरने की कोई बात नहीं है, धुलाई से पेड़ भी काप रहे है, मुझे भी लग रहा है, पर उसे दिखारा नहीं चाहिए, अंदर छुपा कर रखना चाहिए, चुपकर तू, हमारा सफर इंसान की याददा ज़ज भी जाने वाली है, नहीं रहे, तू यह बेटकर जुल रहा है, तू यह बैटकर जुला जूल रहा है, तुझे पता है उपर क्या हो रहा है, वह सब राक्षयस एक लाइन से लोगों का सर काट रहे हैं, अबे सम अमारी सोच से भी जादा हालत बिगडती जारी है, हम लोग यहां से आसानी से नहीं भाग सकते हैं, अब सिर्फ तुम ही कुछ कर सकते हो, मैं क्या कर सकता हूँ, भाई तुझे कुछ याद है इस जगा से तेरा क्या रिष्टा है, वो लोग किसी लड़की को ढूंड रहे हैं, हमें जानना चाहिए कि वो लड़की आखिर है कौन, मैं कितनी बार कहूं मुझे कुछ नहीं पता, ऐसा लगता है इन लोगों को मैंने कहीं देखा है, पर कहां यह याद नहीं है, देख भाई, मेरा मकसद तेरा दिल दुखाना नहीं था, तू आराम से सोच, भागने के अलावा हमारे पास आप कोई रास्ता नहीं है, भाई, तू यहाँ खड़े रेकर अब आराम से सोच, मैं अपनी जासुसी शुरू करता हूँ, मैं अब कुछ न कुछ तो सुराग जरूर लाओंगा, है, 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 मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, उसका सर काटने और उसे मारने का फैसला हो चुका है, अब यहाँ उसे महमान ही बताईए कि हम उसके आने का कब तक इंतजार करेंगे, सब भगवान पर छोड़ दो, यही अच्छा है, अब ज़रूरी यह नहीं कि उन्हें मारा जाए, उनकी रक्षा करनी होगी, मैं गुरू जी से सहमत हूँ, जब तक वो आ नहीं जाती, हम इनको मारेंगे नहीं, बल सर अलग होगा, सब खतम हो गया, अब तो यह लोग हम चारों के सर काटने वाले हैं, यह तो क्या बकरा है, भाई अगर वो लड़की नहीं आई, तो यह लोग हमारे सर काट कर हमारे सर के साथ फुटबॉल खेलने वाले हैं, सैम, कुछ सोच भाई, अपने दिमाग की बत्ती की जला मेरे भाई, अब बात हमारे गरदन की है, और बिना गरदन की अगर हम लोग घर गए, तो हम अपनी मा की बात कैसे सुन पाएंगे, इसकी यादार्स भी क्या मुसीबत है, जब जरूरत है तो यादार्स जा चुकी है, लगता है इसने राजा के बेटी को धोका दिया है, और उसे छोड़कर वहाँ से भाग गया होगा, इदर आओ, सब के सब यहाँ आओ, आओ यहाँ, अपनी नाग का इस्तमाल करो, लगता है है नॉन वेज का कोई जुखार नहीं है, सिर्फ वेज बन रहा है, जिस नंबर पर आप कॉल कर रहे हैं, वो अभी स्विश्ट आफ है, घृपया, थोड़ी देर बार टाइल करें, हे भगवान, यह यहाँ कौन लेटा है, सर, सर, आप कौन है, और यहाँ क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं, बस आख लग गए थी, चलो, चलते हैं, हाँ, चलो, यहाँ सभी को नहीं दा जाती है, जिस नमबर पर आप कॉल कर रहे हैं, वो अभी स्विश्ट आफ है, घृपया, थोड़ी देर बार टाइल करें, कर रहे हैं, तो जी है, और गए और वोग, यहाँ में हुष मुपया आपक चलो, यहाँ है, जी हैं है, यहाँ जी होगँ वोगभी, बसनतरत वबर रहे हैं, जी हम उते संहा है, आप कर दोग रहे हैं, वोग धन हैं तो, यहाँ दोगतों आपको इविंबरें, better रहँ एंग क्या बात है? क्या हो? क्या बात बात है? क्या उन्या ने हुआिगा थिजिए लुँश्या भारी जो जेरी कि अमाल्या भारी रात है? जैये जोर्ट हुआ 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 है हुआ है ह हुआ है आरे कितने साल हो गए बेटा, सिर्फ सो खाए हैं, तुम और पांचे खा सकते हो, बेटा शुरू करो ना हाँ, ऐसे ही, खाले मेरे बेटे, देखो, पिछली बार जैसा नहीं होना चाहिए, तुम सर्फ दो इडली कम खाने से हार गए थे, रिहर्सल करोगे, तभी तो जीतोगे ना, देखो, इस बार तुमें जीतना होगा, जीत तो जाओंगा, पर ये सब कुछ खाने के बाद, मा आप मुझे दो प्लेट तंदूरी और दे देना, अरे उठार के तौर पर, अरे बेटा, तेरे लिए जान हाजिर है, कीप साइलेंट, तुम लोग अपनी बकवास करके, मेरे कॉंस्टेशन की मा भेन मत करो, ये गेम खतम करके, मुझे बॉक्सिंग की प्रैक्टिस करने जाना है, अगर मैं हाती को इसके पीछे से ले गया, तो घोड़ा भी साला इसके पीछे भागेगा, तो बहुत बड़ा खिलाडी है ना, बड़ा आया विश्वनात अनन, कुछ तो कंफ्यूजन है, लगता है सुबह से या ब्याश चुरू हो चुका है, मुझे अब कान में मैं जीतना जाओ, इसलिए उन लोगों ने चीटिंग किया था, मा, तुम भी सुन लो, जैसे मैंने अपना हाथ उसे मारने के लिए बड़ाया, वैसे ही पीछे खड़े एक आदमी ने मुझे जोर से लंगडी मार दी, वो भी मेरे पेट पर, जिससे मेरी पिशाब निकल तुम जा कर मिल में काम करो, पापा म नहीं जाओंगा, मुझे जाना पसंद नहीं है, और आप टोनी को भेज दीजिए, राने दे, इससे आज शिकार पर जाना है, मैं शिकार पर नहीं जाओंगा, आच्छा, इसका मतलब है, तुम लोग कोई काम नहीं करोगे, बाहर आवा पापा, क्या, वो शादी में जानी के लिए हमें कपड़े खरीदने के लिए पैसे दीजिए ना, आरे हम सब कजिन है ना पापा, शादी के दिन ऐसे गए तो ठीक नहीं होगा, कजिन, बात भी मत करना, 24 गंटे उसकी पूछ पकड़ कर गूमते रहते हो, शादी तैय हुने तुम लोगों को पालना और सभालना होगा, पापा हम तो कभी कुछ नहीं करेंगे, पर आप जब बैट पर आ जाएंगे, तो शिकार और मिल कॉन जाएगा, यह बाप है या पिछले जरम का पाप है, बच्चों तुम लग चिंता मत करो, कपड़ों के पैसे, तुम्हारी मा क्या हुआ, फोन ने उठा रहा है, अरे फिर से फोन लगा रहे, हम, हेलो जोर्ज, उसे पूछ वो किदर है, तुम कहा हो भाई, यार यह तो गालियां दे रहा है, हां क्या हुआ, यह जोर्ज, तु कहा है यार, इस वक्त में यहां पर बहुत बिजी हूँ, यहां जल निकम के पास, मैं लाठी चार्च को कवर कर रहा हूँ, पुलिस सब को धमका रही है, अचा, तुम काम बताओ, अरे तुझे पता नहीं, आज हमारे सैम की चर्च में शादी है, यार, हमें ड्रेस करिदनी है, अचा, ठीके तुम लोग चलो, मैं पहुशता हूँ, यहां जल निकम की तुम लोग मेरी वज़ा से लेठ हुए, मैं मानता हूँ, चलो, जल्दी चलो, मंगल है सोभाग सब का, हम पे है इशू का साया, कर्यान रूप द्यान, इशू है जो, करुणा के सागर है वो, करुणा के सागर है वो, मंगल है सौभा के सब का, सैम, क्या तुम जीजस के सामने, इस चर्च की मर्यादा रखते हुए, यहां खड़ी ट्रेसी के साथ शादी करना, स्विकार करते हो? तुम यां स्विकार है या नहीं? शादी शुिकार है या नहीं? स्ब्स yoga, ही जा तुम यहान खड़ी ट्रेसी के साथ शादी करना स्विकार करते हो, शादा झाला है नहीं … मैं वहाँ खड़ी एनी से शादी करना चाहता हूँ यह करने का उदेश्य क्या है साम फादर हम दोनों का प्यार आज यह कल चुरू नहीं हुआ सदियों पुराना है हम बच्पन से प्यार करते हैं उसे धोका देकर मैं यह शादी कैसे कर सकता हूँ फादर जोर्ज तुभी सच बताना इन लोगों को तुने कहा तब भागने की जरूथ नहीं पड़ेगी हमारी शादी चर्श में होगी क्या क्या हुआ तुम यह क्या कह रहे हो सैम एनी चल घर चल मुझे जानना है कि सब क्या चल रहा है पीटर तुम रुख जाओ मैं अभी सब कुछ बताता हूँ अने राज आप कुछ नहीं कहेंगे मैं जजान से मार दूँगा आप देख लेना मेरे लिए कन्वेशन बहुत त्यार रखिए परमेश्वर मुझे तो यहां मौत के घंटी सुना ही दे रही है चल तुमेने साथ सामने जाचा तुनो अरे जौर्ट उसे बोला कहा लो जा रहे हो में तुम लोगों ने इनले फिल्म देखी थी नहीं कल हमने फिल्म नहीं देखी पर आप बोलोगे तो देख लेंगे कोई ज़रुत नहीं है क्या तुमने पदमराजन की फिल्म इनले नहीं देखी इसने नहीं देखी मैंने देखी इनले एक एक्सिरिन के बाद मुझे पता है अकेशिया एमनीशिया जिसका मतलब है टोटल मेमरी लॉस पर यह केस इसका मतलब क्या उसका मतलब जब किसी इनसान को पुरानी यादे जगट लेती है इन लोगों को हमेशा इसका कोई अतीत याद आता रहता है कभी कोई इनसान हमें प्रभावित करता है या कोई घटना जो वो भूल नहीं पाता आज चर्च में सैम के साथ ऐसा ही कुछ सैम अभी तुम कहा हो सैम सामनी तो लेटा है लगता है डॉक्टर पागल हो गया है सैम जो पेकताम एनि एनि यह आने वाली है वो ख़डूस वर्की भी उसके साथ आ रहा है सुना तुमने जो इसके साथ आठवी क्लास में पढ़ती थी सैम आज भी उसी की यादों में खोया है बस वो आने वाली है मेरे दिल के बगीचे में तुम प्यार का एक फूल हो रहने देता हूँ इन सब की जरूरत नहीं है यह वो लिटर है जो मैं मॉली कुटी को देने वाला हूँ लेकिन हमें स्कूल से निकले तो काफी समय हो चुका है वो आएगी क्या क्या क्योंकि उसके आने भी थोड़ी देर है वो सकता है वो वर्की के साथ चले गई हो पॉली तेरा लिखना खत्म नहीं हुआ शे पूरा कॉंसेंट्रेशन बेकार कर दिया है सुनो यह लव लटर ल आगे हो वो जा रही है जल्दी यह लेटर जाना उसे ते जल्दी जा बे जल्दी जाना जाना अरे बेवकुफ जल्दी से लेटर जाके उसको दे सोच कह रहा है तू मुझा बहुत डर लग रहा है यह तु यह अकेल ही करना पड़ेगा जल्दी जाना इनी तुमने अने में बहुत देर कर दी नहीं तो वो वरकी अज कहां रह गया वो स्टाफ मीटिंग में यह देर लगेगी अज़ेगल चलो कि क्या नहीं जाल्य गणिश जालोगी और अ ओवरलोडिंग में नहीं तू इ किसी ने देख लिया तो कोई देखे इससे पहले ले लो यहां क्या चल रहा है चुप रहा हो लव लेटर दिया जा रहा है ममी पापा मैं तुम से दिलो जान से प्रेम करता हूं किसने लिखा यह प्रेम पत्र इसने मेरी प्यारी हतिनी यह क्या है आनी के लिए तुम मेरे दिल के पिंजरे की मैंना हो उसका मतलब है दिल में बैठी मैंना तुम्हारे लिए मेरा दिल हमेशा भड़कता है यह भड़कता क्या है मतलब दिल धड़कता है सर, तुम मेरी करेला हो, करेला खानी से दिल साफ होता है, हमारा प्यार, वो मास्टर मक्हे भी नहीं समझ पाएगा, यह मक्ही कौन है, अरे मैंने तो मास्टर वर की लिखा था, पता नहीं आपके सामने मक्ही कैसे आ गया, तुमें ठीक से हिंदी जलो हाथ आगे करो, हाथ आगे करो, तू भी हाथ आगे कर, यह ले, यह ले, अर्व पापियों के लिए नो एडमिशन, और हां एक बहुत ज़रूरी बात है, इस रवीवार को हमारे स्कूल की अनिवर्सरी है, आप सब लोग उस दिन अपनी अपनी कला का प्रदर्शन अच कुछ भी हो सकता है, पर एक शर्थ है, यह सब पवित्र किताब से करना होगा, सोचो, सब लोग सोचो, पॉली, तुमने क्या करने के लिए सोचा है, फादर मैं मिमिक्री करूगा, पवित्र किताब में किसकी मिमिक्री करेगा, अच्छा, ऐसा है तो मैं और मॉली कुट्टी fancy dress में हिस्सा लेंगे fancy dress अच्छी बात है और ये dress चर्च से खरीदने में संकोच मत करना और उसका खर्च तुम्हें खुदी उठाना होगा ये करने के लिए अध्रेस की जरुवत नहीं है हम आदम और हवा का खिरदार निभाएंगे पाली मैं तुमसे फिर से कह रहा हूं पापियों के लिए स्वार्ग में नो है अडमीशन बैढ जाओ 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 जो फादर में इसमें हिस्सा लूँगा जिसका टाइटल होगा आदम के बच् हमारा घर आम की दुकान हो जहां रोज खाने से शाम हो हमारा घर आम की दुकान हो जहां रोज खाने से शाम हो हमारा घर आम की दुकान हो जहां रोज खाने से शाम हो हमारा घर आम की दुकान हो जहां रोज खाने से शाम हो हमारा घर आम की दुकान हो जहां रोज खाने से श लेटर का अदान प्रदान हो रहा है चलो इधर आओ जल्दी करो रो मत मेरे दोस्त हमारे सैम को और दूसरी लड़की मिल जाएगी ऐसी बात नहीं है मैं स्वोच रहा हूं सैम की शादी होती तो खाने को कितना बिलता है ये ले उसकी यादगार रुमाल अब इसके अलावा तेरे पास कुछ नहीं बचा आम तोर पर जब कोई हाइपो थर्मी से आका व्यक्ति फ्लैश बैक में जाता है वो वापिस नहीं आ पाता पर इस मामले में सैम थोड़ा सा किस्मत वाला है बैठो एक ब्रीफ इंटर्वल के बाद वो अपने आज में वापिस आ जाएगा सैम के दिमाग के उपरी हिस्से में एक माइनर फ्रैक्चर है डॉक्टर साब ये जो कुछ भी हुआ है वो उस एक्सिडेंट के वज़े से हुआ है उस वक्त उसे काफी समय तक हॉस्पिडल में रखा गया था हमें लगा था वो काफी समय तक अब नहीं बचेगा मेबी ये भी एक कारण हो सकता है पर बीते हुए छे साल की यादें सम के दिमाग से जा चुकी है कुछ है जो उसे उसके आज में आने नहीं दे रहा है हमें उसकी बहुत सी पुरानी यादों में जाना होगा क्योंकि ये उसके दिमाग पर बुरा असर कर सकती है तो उसकी यादों को recap करना होगा डॉक्टर, इसका कोई इलाज नहीं है मैंने आपसे पहले भी कहा है साम कोई पागल नहीं है साम की अंदर सिर्फ हाइपो थर्मीसिया की लक्षन दिख रहे है उसे कोई बुखार या जुखाम नहीं हुआ है कि जो दवा की जरुरत है फिर क्यों न इसे घर में बंद कर दें और कहीं बहार न जाने दे इसे इसका पेट भी भरा रहेगा तुम साम की क्या लगते हो? कजन यार उसे अकेला छोड़ दो अगर किसी इलाज की जरुरत होई तो हम देख लेंगे साम के दिमाग में कोई भी पुरानी आदे नहीं बची है पर वो कॉलिज की लाइफ और अपने दोस्तों को याद कर सकता है I'm not sure बट there is a possibility उसका आतीज जो मिट चुका है उसे वापिस लाने के लिए उसके दिमाग को मेहनत करनी होगी उसके लिए फिजिकल सपोर्ट रहिए Let's hope for the best मैं एजासत नहीं दे सकती इसकी तबियत वैसे भी खराब है फिर ये ट्रावल कैसे कर सकता है वो भी इन पीवकूफों के साथ मैं ऐसा नहीं करने दूगी मेरी मा मुझे कोई प्रॉलम नहीं है ये सब पागल हो गए है हां हम लोग है पागल मा जी डॉक्टर ने जो का उसे सुनकर कोई भी पागल हो जाएगा ये और इसका फ्लाश बैक वाला प्यार कहा है वो मैं भी उसे देखती हूं अच्छा अहां याँ बैठी है बेटा सेम से यह देखो इस फोर्टो को जरा गओर से बताओ ये कौन है अच्टी की माता-जी है हम जल्दी से अ पुरानी यादे ताजा करो बेटा lete को बताओ यह कौन है क्या ये वी इसे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है अरे देखा इसे कुछ याद नहीं है अरे मा अगर तो अठारवी सदी की फोटो दिखाएगी तो उसे अपना पुराना वक्त कैसे आद आएगा अब वो राम रावन के युग की बाद कैसे आद रखेगा पता नहीं इसकी आदाश कैसा जब यह वहां कई अलग अलग जगा देखेगा तो हम वहां से कुछ फल खरीद लेंगे मैं इसे नहीं जाने दूंगी ठीक है वह अगर आपके पास्ट को सोचने बैठा तो जो भी मेमरी बची है ना वो भी चले जाएगी तो समझाना बात को वरना भूत आएगा रात को च तुम सुनो जॉर्ज तुम्हारी बहना मान गई है तुम लोग निकलो एक चीज और यात्रा के बाद मेरे बच्चो बगवान के कृपा से तुम लोग अपनी बची हुई यादास को मत खो देना इस मामले में मैं कोई जिम्मदारी नहीं लूगा पापा जी यहां यहां यह क्या हुआ बोलाना इधर आये बोलो फेर उसका साथवी और आट्वीन में अड्मिशन करा के खेलो उसके साथ और जब वो अपनी पुरानी यादों में घुश जाएगा मा का दूद मांगेगा तो मुझे मत कहना पापा एक बात और उन देसी मुर्गों को अभी हात मत लग हम जब बना इव तू क्या कर रहा है वे तू अपने आपको ज्यादा समझता है एक लड़की को छेड़ रहा हमारे सामने वो भी दिन के उजाले में चल घर जाकर सोजा हां हम यहां से जा रहे हैं पर हमें वापस ना आना पड़े आप एक देह परोसे आज इन सर्कुटों को में भार्डूना आप कर दो यहां से जल्दी निकलो जल्दी चलो जलो जल्दी करो ए यह सब तुम लोगों ने क्या किया तुम्हें बता वह लो कौन थे नहीं पता शेर खान के लोग थे ऐसा क्या तुम लोग उनके हाथ लगगा तो जिन्दा नहीं चोड़ेंगे तुम लोग सोच्रे में वक्त बर्बाद मत करो वो लोग यहां आते ही होंगे तलवार और बंदूग लेकरके पांच मिनट तुम लोग नहीं खड़े रहे तो अपनी जिंदगी खोदोगे भाग जाओ यहां से पांच मिनट में हां अमारे लिए तो एक सिकंडी काफी है अब जोर्ज मेरे एक खंबा खरीद लिया है आज छगड़े की वज़ा से बहुत थक गया था मुझे पहले से पता था तू क्या बोलने वाला है वहां तुझे पहलवान बनने की क्या चौरत थी है क्या करता अरे यार वहां कुछ गलत हो रहा था और हमने तो बस इंसाफ ही तो क आयँ यहाँ तो नहीं आये गाना दर्पौब कही का भाई आपको डर नहीं लगता अब मैं तो सोच रहाँ कि हम उस जग्ली हाती से कैसे बचेंगे अरे जंग्ली आती आगया तो बान यहां से और जंगली हाती ज़ता पिला देंगे इतना काफी होगा हाँ वहाथी पहले ह मेरे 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 नहीं दूँगा सब्सक्राइब साग, तु ठीक एड, क्या हुआ? नहीं, कुछ निया, आम ओके, बस एक सथना देखा साम साम अरे कहां चला गया है जल्दी उठो है भगवान मुझे बख्ष दे और इसे मार दे क्या मुझे लगा कि शेर सिंग आ गया अरे यार साम कहां है साम तो कल रात से तेरे साथ था ना हां पर वो अब दिखाई नहीं दे रहा है नहीं दे रहा है पर यह वहां पर क्या कर रहा है आजाओ आजाओ यहां नहां कर निकलते हैं पारी साफ है नहीं बे अभी पिछले हकते ही नहाया था और नहाने की दर्वत नहीं है नहीं कहते है नहाने के लिए चलो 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 साम हमें क्या वह आने के लिए तैरना होगा हमें रास्ता तो दिखा अरे उस ब्रिश से होकर आ जाओ अधर से यहां नहाने और ब्रश करने के लिए अच्छी जगा है ना तो इस तरह क्यों करते हैं यहां आने से पहले बताना चाहिए ना मैंने सुचा रात के तुम लोगोंने जादा पीली दी अबे कितनी बार जगाया तुम्हें पर तुम लोग उठे ही नहीं चलो अभी ऐसे तलाब में नहीं नहीं जा मगर मच हो मगर मच रहते हैं ताला बड़ा आय हो सकता है अरे तो पूरा नंगा हो गया पागर तो बिना कपड़े की तलाब में खूद गया आव ना अब क्या कर रहा है तू मगर हो या अगर अब ये शेर पानी में खूद कर रहेगा बड़े दिनों बाद ये मौका मिला अरे शरम लोग बिना कपड़े के तलाब में कूद गए ये लोग भी इन लोगों को कम से कम अपनी उमर का तो लिहास करना चाहिए अरे यार तू भी तुझे शरम आती है तो तू भी अपनी आखे बंद कर ले अरे तू भी इसे पकड़ अच्छिए ऐसे खड़ा कियो है अंदर आजा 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 तू भी बजा तो ये नहीं माना तो कपड़े पहन कर तलाब को गंदा कर रहा है जल्दी चट्दी उतार अब उतार नहीं उतार दे अरे उतार मैं बोल रहा हूं मेरे पांस मुताना अगर ऐसी अरकत तूने नहीं की तो हम जबर्दस्ती तुछ से कराएंगे उतार दे ओके मैं उतारता हूं हम ऐसे विश्वास नहीं करेंगे उपर निकाल के दिखा पापा जल्दी आईए वो देख वो लोग इधर आ रहे है अराम से यहां क्यों आ रहे है भेमैं परेंको नहीं पता क्षिस फटम से अरे अगर वह पानी पानी में बदा गया थो हमारी जिन्दगी बदल जाएगी उसके बाद वक्त अमारे साथ हएगा इसदें हाई हाई चुक्कर पेलकू हम भी तरना चाहता है नौ यहां एक समस्या है प्राब्लम बिग प्राब्लम यहां काटने वाली मचली है बिग फिश्च वो ख्या खेल रहे है वह बोलता है कि बड़ा मचली है साच मैं रियल और नारियल के चकर में मत पड़ो जाओ यहां से मुझे फिश के साथ खेल ला है बिल्कुल नाई पला हाम चेक करेगा नौ ए भगवान ये तो आ रहा है आराम से खड़े रहा तरना नहीं उद गया कोई भी घबराना नहीं हम आदमी घा गया बड़ा मचली ओ नाई आप अपच्छाट है कहीं अंग्रेज मेरे पास आया होता तो इसे वेल मचली दिखती और ये चक्कराकर गिर जाता डाद हमें भारे मचली के साथ खेलना है ना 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 हम आपच्छाट है चोटी मचली है ना चलो वापस चलो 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 मटे तू भी जा जा ना हमारे कब्डे एक ओ अंडर वेर तुमारे साइस की नहीं है हमारी इंतत लेकर क्यों भाग रहा है ए बेटा छोड़ दे एक तो छोड़ दे बेटा अरे बेटा रुपचा यह तो हमसे भी जादा बेशरम निकला भाई अब हम क्या करें अब तो एक ही रास्ता है पानी के अंदर ही रहते हैं क्या से क्या हो गया ऐसा लगना जिससे हम कोई आदिवासी हो तू ऐसा मत बोल यह सब तेरे वज़े से हुआ है मैंने सब आने को का था पर कपड़ों तौरने का आड़े तुम लोग का था कुछ भी हो ढखने के लिए पत्तियां तो मिली देखो मैं बिना बात किये जल्दी इसे टेंट पर पहुचना है बारे देखो वहां पर भेड है आराम से नहीं तो वह भेड हमारी इज़ट डाकार लेगी उनसे बचके चलो भाई अच्चा होगा अगर इन्हें स्रिफ घासी पसंद हो आराम से उन्हें खाने मत देना यह भेड के इरादे मुझे ठीक नहीं लग रहे हैं भागो यहां से उदर देखो भाई कहीं यह शेर खान तो नहीं है देखो वो लोग हमें इन कपड़ों में पहचान नहीं पाएंगे सही कहां बेवकूफ हमें वो पहचान ही नहीं पाएंगे उन्होंने गाड़ी रोक लिए अब क्या करेंगे अरे लगता है वो हमें पहचान गए शेर खान अब क्या प्लैन है भाई बेवकूफो भागो यह ऐसे कर अ कर अ कर अ लो यह बादर कर दो कर लागो कर लो सुआ प्राहुशお हमें अब है गाड़ी तेज भगा और कितने तेज़ चला हूँ यह एल तो जठा आ है Jota co cape to ra मैं को पार मिझे सक कि तेंशन मतले है तुस गाड़ी लगता है वो लोग भूल गए उनके पास गन है कहीं चाय के दुगान पर रुखना पहले इसके सर पर जूता मारो ये बात को समझ ही नहीं रहा है अब अब जल्दी चैल अब आगे देंडेंडे को अरे लगता है वो लोग भाग गए चलो जान चूटी नमस्ते नमस्ते हाई हेलो मुझे शादी करनी है प्लीज गप हाई कर देसे हाई कर देसे मुझे कर देसे तरू स्वाइ हाई हाई झाल झाल मैंना टूर्टřी का ढंद भीमर्टадцати आमनी नाज है झाल झाल वानरफुली टालेंटेज केरला कॉजिन्स सर फ्यू वर्ड्स प्लीज हेलो, मैं आज सभी लोगों को धन्यवाद करना चाहता हूं जिन्हों ने आमे सपोर्ट किया फैमिली, फ्रेंड्स, जजजेस, और आप सभी को थैंक यू मुझे दे, इसे बोलना नहीं आता ये जीत की खुशी और ये सारी पत्तिया जो हमें मिली है और जिस भी कारण से हम यहाँ पर भाग कर आए है मैं धन्यवाद कहता हूं उस तलाब का जिसकी वज़ा से आज हम उस मुकाम पर पहुचे है उन मचलियों का भी मैं धन्यवाद करूँगा जिनोंने हमें तलाब में काटा नहीं उस अंग्रेश की ओलाद का भी मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं जिसने हमारे कपड़े तक नहीं बक्षे हमारे गुरु शेर खान जो आज हमारे बीच नहीं रहे उन सबको भी धन्यवाद कहना चाहूंगा कहे दिल से मैं इन सभी की कुर्बानी कैसे भूलूँगा मुझे बोलने दो बेहन बस जीत की वज़े से ये लोश्टनल हो गए है भाई अब बहुत भूख लग रही है कहें कुछ खाने के लिए रोक लो प्लीज हाम वही पहुचने वाले हैं देखो मनीपाल अभी भी 108 किलोमेटर दूर है अगर हम वहाँ पहुचने के बाद खाएंगे तो तुम लोगों को मेरी लास मिलेगी मैं बोल देता हूं अरे यार मुझे भूख लगी है तुम गाड़ी रोको और मेरी ले कुछ अच्छा खाने का इंतिसाम करो अबे चुपकर अबे चुपकर नहीं तुम दूच भी पहुआ यार अरे रोको गाड़ी मुझे नहीं बता गाड़ी रोको यार अरे पहले कुई दुकाण तो दिखने दे पंजाबी धाबा अब जल्दी से करीद के कुछ खिलाओ इसे नहीं तो यह हमें खा जाएगा अबे सांड की तरह खा रहा है तू पता है इसके पेट में कीड़ा नहीं भूग का एनकॉंड़ा है तुमाई काली नजास की वाज़ा से तरह मैं भूगाई मर गया बाइब डोपलेट मटन फ्राइव लाना जी सर यह क्या बकवास चिकन करी बनाई है तुम लोग इसे मत खाना बिलकुल बकवास है यह अरे जाने दे ऐसे कैसे जाने दे हम इस खाने का बिल पे कर रहे हैं है सर इदर आओ यह चिकन करी किसने बनाया अपने मैनेजर को बुलाओ जाओ अरे तुझे नहीं खाना तो मत था मुझे जवाब चाहिए सैम जा मैनेजर को बुला जी सर आज इसकी क्लास लेता हूं मैं इसी स्वात का दो प्लेट चिकन करी और ला दीजी तुम लोगों को भी कुछ चाहिए इने नहीं चाहिए इनके लिए दो प्लेट पारसर चाहिए चल में एक प्लेट फ्री देता हूं क्या टेस्ट है सैम इसे क्या हुआ कार्निवल कार्निवल सैम यह क्या कह रहा है तो कार्निवल मेला चल रहा है मुझे जाना होगा अरे यार हमें तो मनिपाल जाना था ना जहां तू पड़ता था डॉक्टर ने हमें वहां जाने के लिए कहा है पॉली एक मिनट जहां यह जाना चाहता है हम वह ही जाएंगे ओके चलो चलते हैं चलो अबे तू हर वाक्त खाता कैसे रहता तेरे पास और कोई काम नहीं है क्या अब फिर तू यह मुंफली खा रहा है किसने का यह मुंफली यह तो चने है भाई अगर यह ऐसे ही खाता रहा तो एक ना एक दिन हमें वर्ल बैंक से लोन लेना पड़ेगा इस बुककड को खिलाने के लिए सच में एक नंबर का बुककड है महराज अंदर जाके बैठो बैठो बैठ रहा हूं भाई गाड़ी दोड़ा धीरे चलाना वरना चने गले में टक जाएंगे यह कार्निवल कहां चल रहा है तुझे रास्ता पता है नहीं किसी नहीं किसी वंदिर के पास कार्निवल जरूर चल रहा होगा यह सारी लड़किया भी वहीं जा रही है चल उनके पास चलते हैं भारिया, वो हमारी गाड़ी है हमारे मदद कीजिए, वो गाड़ी हमें छोड़कर चली कई हमें उस गाड़ी चक पहुचा दीजिए आईए मैं किए समाल के जल्दी करिए जल्दी चलो ला मैं जरा ठग गया हूँ तू गाड़ी चला? आरे मैं हेलमेट लाना भूल गया, तुझे ही गाड़ी चलानी पड़ेगी ठीक ठीक गाड़ी तू लड़कियों पर नहीं, रास्ते पे ध्यान दे आ मैं समाल लूँगा अरे वो गई, अरे हटो अरे हटाओ जल्दी बगो अरे लॉरी आगे निकल गई या, क्या तुमने नंबर लोग किया था? तुम लोग का फोन नंबर क्या है? अरे लड़कियों का नहीं, लॉरी का गदे देखा था अभी भूल गया अरे सम्वाल का चरो या लड़किया बैठी है यहां से अम क्या करें? अराम सुठाओ तुम लोग गाड़ी को हवाई जाज बना कर चलाते हो वह हम सरा लॉरी का पीछा कर रहे थे तुम्हें किसी लॉरी को पगड़ने की ज़रूरत नहीं है सुनो तो वह अगर हमारा दिमाग ख्राब हुआ लगा न तो तुम लोग भी puppies उस्पीटल चले जाऊगे ठीक है्घश यह साथ क्या हो रहा है लगता है, हमें भी हॉस्पीटल में एड्मिस होना पड़ेगा एक्सरे स्कैनिंग इन सब को मिलाकर पूरे के पूरे 25,000 पानी में बैए गए अरे यार तु जा का रहा है स्वार्ग वहीं जा रहा हूं हमको कैसे भी गाड़ी तक छोड़ दीजे न क्यों नहीं क्यों नहीं यह भगवान हमने सोचा था रास्ते में लड़कियों के साथ तुने जीब क्यों रोकती तुने पहले क्यों नहीं कहा कहा जा रहे है तुम लोग पूछ रहे हैं वह हम बस एक लॉरी को रहे थे लॉरी को अब यह बताओ यह दोनों कौन हैं जल्दी बताओ यह लोग यह बहन है हमारी यह साच कर रहा है हमसे हमारे गाड़ी छोड़ अच्छा है लफंगे दिखने वाले भाईयों की शरीव दिखने वाली बेहने दरसल इंस्पेक्टर साहिब हम शकल से दिखते जरूर लफंगे हैं पर हमारे अंदर संसकार कूट कूट के भरा हुआ है कहीं न कहीं कुछ गड़बड है कुछ नई बहुत कुछ गड़बड है साहाब एक्च्छली इंस्पेक्टर साहे मेरा बाप संसकारी और मा बेवड़ी थी इसलिए थोड़ी बहुत प्राबलम मुझे भी है नीचे आओ बेहनो थोड़ा रास्ता दो हमें एक दुसरे को छूना नहीं है आप ठीक है चल मैं तुझे चलाना सिखाऊं गा चल मेंरे सात उधर क्या देख रहा है चल्मुझे बाइक पर बैठ सर मुझे बैठने में दडर लगता है तेरा सारा डर मैं निकाल दूंगा चल बैट बैठ गया तब आच्छे से बैठना जल्दी काड़ी लेकर चलो सर यह गया नहीं सर मुझे छोड़कर चले गए सर हम इसे ऐसे छोड़के नहीं जा सकते आप इसे भी बैठने दीजिए सर आप इधार आ जाईए हमारी बेहनों के साथ बेढ़िए आप क्या ठीक ठीक है मैं नीचे उतरता हूं चलो तुम बैठों मैं भी बैठता हूं अरे मैं तो अभी बैठा ही नहीं अरे रुख जाओ मैं चलूंगा रुख जाओ साम वो देख मां आओ बैटी आओ भाईया हमारे साथियों से मिलके जाना आए ना वरना इनोग तेरे साथ को चुलता कर देंगे यार अरे आओ ना बहुत लड़के होंगी मेरी बेटी आओ मां बच्चों जो कुछ भी तुमने अमारे लिए उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया अरे नहीं चाचा यह तो हमारा फर्स है तुम्ही समझाओ नहीं नहीं आप लोग हमारे महमान हैं नेला शुरू होने वाला है खतम होने तक हम आपको जाने नहीं देंगे अभी हम यहान नहीं रोख सकते हैं कि मैं आपको बहुत करा हैं कि मैं उह सबंसको पराफकेण हैं लिए है इंकि अब कर औरन को अबका अब कर दो हम आं बहुता हैं अ मैं आपको चु 있나 ह packetरилась अब ही तक तुम मरा नहीं कमीन है? Sam! Sam! उच्छा! तुमनों कौन हो? क्या? क्या है यह सब? मरो इन लोगो को! जब ऑट जब ऑट जब अब उट ग्न यप ये भ्याँ process क्या त criminal नंटारो नंटाल कि अंटारा चाश कुल थे लिए टी हम considerate a ढूभ ए टूम पारो यह जजब को फुड़ मैं भी तंटारा श्यंटारा ज़ी कर दो में एक रह टूल कर दो दिएक दो कर ड़ादा हम, कि मुड़ जऑ मैं हमें गल वांना पार तार सिक यह जूता है झाल झाल पुकासाँ झाल कहां है वो मैं पूछा मेरी बहन कहा है बोल भाई वो आरी है वो रास्ते में है देवा इन लोगों को साथ ले चलो तुने किसके आने की खबर दी है उने हां कौन कहां से आ रहा है हां फिर तु क्या वक्वास कर रहा तो वहां तुझे कुछ समझ में नहीं आया है नहीं मुझे भी नहीं आया है पर मुझे भी ऐसा नहीं कहना चाहिए था मुझे लग रहा है वो आदमें हमें शेर की तरह खा जाएगा इसका मतलब तुने जो कुछ भी का वो सब जूट था मुझे नहीं पता पर एक चीज़ पकी है ये खेल बहुत खतरनाक हो सकता है ये सब क्या है ये किसी महल जैसा दिख रहा है ये महल लगता नहीं है महल ही है वाह क्या महल है बहुत अच्छा है ना? सच में ये तो बहुत अच्छा महल है बिल्कुल यहां के वातावरन को देखकर मुझे लगता है कि यहां बहुत खुशाली होगी बाहर से ही इतना खुबसूरत लग रहा है तो अंदर कितना खुबसूरत होगा मैं बहुत excited हूँ अंदर जाने के लिए पर इन लोगों के कपड़े आज भी पुराने जमाने के हैं लगता है कोई राजा है और ये सब उनकी प्रजा यहाँ भी राजा का हुकुम सराखो पर होगा इधर से यहाँ पुलिस हो या कानून? यहाँ राजा का ही फैसला चलता है क्या? वही तो पुलिस और कानून कुछ भी हो लेकिन यहाँ अभी भी राजा का ही फैसला चलता है क्या बात बोल रहे हो? हाँ अभी पता चल जाएगा यहाँ पुलिस की उकुमत चलती है राजा की वो तुम्हें गलत फैमी हो गई है अबे यहां ऐसे नहीं बात करते भाई यहां तो मस्ट मस्ट लड़किया भी है लगता है पार्टी मीटिंग में जा रहे हैं चुप करके चल अती सुंदर कितनी खुबसूरत महिलाए हैं देखकर मेरा तुम मन खुश हो गया सच में यहां तो बहुत सुंदर महिलाए है अरे तीरे बोल वरना यह तेरे टुकले टोड़े कर देंगे यह तुम्हारा कमरा है यही कलपना है यहां कलपना यह और फुशी आ गया भाई महमान नवाजी का पूरा इंतजाम है मैं बहुत खुश हूँ मुझे लग रहा है कि मैं जन्नत में आ गया हूँ क्या बोलता है यह तो अभी शुरुआत है अच्छा महमान नवाजी बाकी है यह अस्वेमी की आवासे कहा से गुँज रही है राजा साहब मुझे छोड़ दीजे मैंने कुछ भी नहीं किया है जोट बोलने वाले को हम कभी नहीं बख्षते है यह हमारे राजी की परंपरा है पॉली क्या हुआ भाई यहां हो देखो लगता है हमारी में दुला ऐसे ही होगी भाई वो गाइडा क्या है गाइड भाई यह सब क्या हो रहा है लगता है कोई चोर या डाको है नहीं दोके बाज है इसी की सजा मिल रहे है वो देखो सच में बहुत दर्द हो रहा है इतना दर्द के धर्दे भी कापने लगी है तुमने देखा वो कैसे वो गमला फर्थर काप रहा है भाई लोग लगता है हमारी भी धुलाई ऐसी ही होने वाली है तरने की कोई बात नहीं है धुलाई से पेड़ भी काप रहे हैं मुझे भी लग रहा है पर उसे दिखारा नहीं चाहिए अंदर छुपा कर रखना चाहिए चुपकर दू हमार जूल रहा है वो रहा है तू यहां बैटकर जूल रहा है तुझे पता है उपर क्या हो रहा है वो सब राक्षयस एक लाइन से लोगों का सर काट रहे है अबे सैम हमारी सोथ से भी जादा हालत बिगड़ती जा रही है हम लोग यहां से आसानी से नहीं बाग सकते अब लड़की को ढून रहे है हमें जानना चाहिए कि वो लड़की आखिर है कौन मैं कितनी बार कहूं मुझे कुछ नहीं पता ऐसा लगता है इन लोगों को मैंने कहीं देखा है पर कहां यह याद नहीं है देख भाई मेरा मकसद तेरा दिल दुखाना नहीं था तू आराम से सो भागने के अलवा हमारे पास अब कोई रास्ता नहीं है भाई तू यहां खड़े रेकर अब आराम से सोच मैं अपनी जासुसी शुरू करता हूं मैं अब कुछ ना कुछ तो सुराग जरूर लाओंगा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है उसका सर काटने और उसे मारने का फैसला हो चुका है अब यहां उसे महमान बना करके उसकी सेवा की जा रही है मैं कुछ नहीं भूला हूं पिछले छे साल से एक भी पल ऐसा नहीं बीता जब मैंने उसे याद ना किया हूँ आखिर आप सब लोग ही बताईए कि हम उसके आने का कब तक इंतजार करेंगे सब भगवान पर छोड़ दो यही अच्छा है अभी ज़रूरी यह नहीं क्यों नहीं मारा जाए उनकी रक्षा करनी होगी मैं गुरूजी से सहमत हूँ जब तक वो आ नहीं जाती हम इनको मारेंगे नहीं बलकि इनकी सुरक्षा करेंगे पर अगर वो नहीं आई और अगर उन्होंने जो कहा वो जूट निकला जूट बोला है तो चारों के सर धर से अलग कर देंगे यही हमारा फैसला है यह तो बहुत अच्छा फैसला है अब तो मेरा सर अलग होगा सब खतम हो गया अब तो यह लोग हम चारों के सर काटने वाले हैं यह तो क्या बकरा है भाई अगर वो लड़की नहीं आई तो यह लोग हमारे सर काट कर हमारे सर के साथ फुटबॉल खेल सेम कुछ सोच भाई अपने दिमाग की बत्ती जला मेरे भाई अब बात हमारे गर्दन की है और बिना गर्दन की अगर हम लोग घर गए तो हम अपनी मा की बात कैसे सुन पाएंगे इसकी यादार्स भी क्या मुसीबत है जब जरूरत है तो यादार्स जा चुकी है लगता है इसने राजा के बेटी को धोका दिया है और उसे छोड़कर वहाँ से भाग गया होगा इदर आओ जाबे सब के सब यहाँ आओ आओ यहाँ अपनी नाक का इस्तमाल करो लगता है है नॉन वेज का कोई जुकार नहीं है सिर्फ वेज बन रहा है भुखड साले जो मैंने बोला है वह सच है भाई शूब कर देखा है अगर तुम्हें विश्वास ही तो शूब कर देख लो भाई लगता है यह जगध डरावनी भी है लगता है यहां के मरने वालों की आत्मा होगी वहां कौन है मुझे छोड़ दे अब देखते हैं मैं मिठाई लाई हूँ पता है यह यहां के बहुत फेमस मिठाईया है मत लेना मैंने सुना है सर काटने ज़े पहले बकरे को कुछ मीठा खिलाया जाता है फिर वह हलाल होते हैं अच्छी काते का लिए दूसरों को आकर सप्राइज देना तो तुम्हारी आदत है ना एसे क्यों ताड़ रहे हो तुम कौन हो हूँ आर्थी यह उसका नाम है तु उससे जानता है ऐसा लगता है मैं उससे जानता हूँ अब हम सब मारे गए वो जाकर अपने शेर जैसे भाई को सब बता देगी बड़े चलेते या दाश का पता लगाने जो यह आए हम अब वो हमारे सर काट देंगे यह उनकी आदत है तु और तेरी मिठाई भाई उसके कुछ बताने से पहले ही हमें उसे रोकना होगा भाई चल चल मेरे साथ वो वह बैठी है भाई तु ही जाके उससे कुछ समझा सकता है समझा मत कुछ और मिठा मांग लेते हैं चल उससे समझाते हैं मैं मिठाई मांगू आदरी आदरी नहीं, आर्थी आर्थी साम ने बिल्कुल जूट कहा कि वो तुम्हें पहचानता नहीं है कभी-कभी वो मजाख करता है अभी भी उसने मजाख ही किया है साम को क्या हो गया है? ए बगवान, उसे कुछ नहीं हुआ है उसने तुम्हें काफी टाइम से देखा नहीं न तो उसकी तबियत खराब है बेचारा, वो उसी बात को लेकर बहुत परिशान है हाँ, अब वो आर्थी-ार्थी कहकर रो रहा है सिर्फ तुम्हें उसे चुपकर आ सकती हो मैं आर्थी नहीं हूँ, मल्लिका हूँ सैम को हुआ क्या है उसे कुछ नहीं हुआ है बस कभी-कभी उसे नाम बदल कर बात करने की आदत होती है बस यही बात है, यही बात है न हाँ, कभी-कभी वो पापा को जीजा भी बुलाता है Sam की बदलने की आदत नहीं है, मेरा और उसका कोई रिष्टा भी नहीं है, मुझे बस इतना समझ में आ रहा है कि तुम लोग मुझसे जरूर कुछ छुपा रहे हो, मुझे नहीं पता कि तुम लोग मेरे साथ ऐसा क्यूं कर रहे हो, लेकिन अगर मुझे सच नहीं बताया, तो प्यार है, मुझे अब भी अगी नहीं हो रहा, जो Sam मुझे जानता था, उसी के साथ ये सब हुआ, पर मानना पड़ेगा, हमारे इस सफर की शुरुआट डॉक्टर के कहने पर ही हुए, मैं आप सभी को जानता हूँ, ऐसा लगता है, मैंने कभी न कभी, कहीं न कहीं सभी को देखा है, पर मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है, मलिका तुम Sam को कैसे जानती है, सैम का आखिर इस जगा से क्या रिष्टा है, एंजिनेरिंग कॉलेज में, सैम मेरा क्लासमेट था, छी साल पहले, वो मेरा सबसे अच्छा दोस हुआ करता था, एक बार छुट्टियों में, हमने गाउं के मेले में जाने की सोची, मैंने अपने और दोस्तों को भी पूछ लिया, फिर हम एक ऐसे सफर पर निकले, जिसने कहीं लोगों की जिन्देगी बदल दी, असवक्त हम अपनी जिन्देगी के कुछ अच्छे पल जीने गए थे, वो पल हमारे लिए यादकार थे, लेकिन किसमत को कुछ और ही मन्सूर था, क्षिट बदलों तर थे, जिसे सफर अपनी जिन्देगी के कार थे, जिसे सफरे मिन गए लिए, और हमारे लिए, वो उन्यार। उन दस दिनों में पता नहीं कैसे आर्थी और सम करीब आ गए थे और समय के साथ साथ मुझे भी पता चल गया कि वो एक दूसरे से प्यार करने लगे थे साम हे आर्थी क्या है ये सब मलिका वो ऐसा है कि मैं आर्थी तुम्हें शायद कुछ पता नहीं है आर्थी को प्यार करने के और शादी करने की इजाज़त नहीं है उससे हमेशा कुमारी बनकर ही यहां रहना होगा मैं ये सब नहीं मानता है साम प्लीज मेरी बेहन पहले से ही दुखी है मैं उससे और दुखी नहीं देखना चाहती उससे जाने तो क्या हुआ बेटा बिना मेला देखे वापस जा रहे हो हमसे कोई खलती हो गई आखिर आप लोग जा क्यों रहे हो साम की मा की तबियत खराब हो गई हमें अभी पता चला इसले निकल रहे हैं अगली बार मेले की वक्त जरूरा ना भूलना मत मुचे लगा कि अन दोनों की बीच सब खतम हो गया लेकिन सैम वापस आ गया बिना मुझे बताए खतम हो अजब हो गया अजब हो गया जजगा जब खतम हो गया जग्या आपको लेकिन से बार खतम हो गया जए का मुझे बताए प्रखना प्रखना झाल झाल प्रणा झाल बेरो कि एडिए पिरे जड़ इड़ा गर्णों अजड उड़ा इड़ा गर्णों इसने हमारी परंपरा को भंग किया है ये कल का सूरज ना देखने पाए खत्म कर दो इसे सम्साइम तुम्हें किसी भी तरह यह से बागना होगा आज सब लोग मंदिर कही हुए है कोही नहीं है यहां लेकिन वो लो किसी भी वक्त आ सकते हैं, उनके आने से पहले तुम यहां से भाग जाओ। इस तरह कायरों की तरह मैं नहीं भाग सकता हूँ, मैं आर्थी को लेकर ही जाओंगा। साम। तुम मेरे साथ चलो। साम क्या करें तुम। आर्थी जल्दी बैठो। देवा, वो चंद्रगिरी से बच कर निकलना नहीं चाहिए। वो जहां भी नजर आए उसका सारकलम कर देना। जाओ। कि दуб्याओ। कि दो जाओ। प्रूचे... हार्थी चंद्रा बच्छनाने जाए हार्थ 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 जames प्रहाल कर दो 꺼ंच'll never कर दो कर लुचिक कर दो तो सब को लगा कि ये दोनों मर गए मुझे भी यहीं लगा था नियम कहनों सा राजगद्दी किसी औरत को मिलनी थी आरती के गायप होने के बाद वो राजगद्दी मुझे सौब दी गई थी वो मिला फिर गाव में कभी नहीं लगा लेकिन उस दिन पता नहीं तुम लोग यहां कैसे आ गए और सैम को देखा तो ऐसा लगा कि छे साल पहले जो खुशियां मुझसे छिन गई थी वो वापस आ गई मैं सैम को देखकर बहुत खुश हुई थी लेकिन अगर उन्हें पता चल गया कि आरती जिन्दा है और वो नहीं आई तो मलिका ने जो भी कहा वो सच हो सकता है एक सपने की तरह बहुत सी चीजों ने मेरी यादों को बुला दिया पर अब मैं पहले के कुछ भी याद नहीं कर पा रहा हूँ ऐसा लगता है कोई कहानी सुनी है मैंने जाने दे मुझे यकीन है एक न एक दिन तुझे सब कुछ याद आ जाएगा चौर्ज तु ये क्या बेवकूफो वाली बात कर रहा है सुना नहीं मलिका ने अभी अभी तुझसे क्या कहा हम आर्थी को भी नहीं ला सकते हैं हमें ये बात उस विरप्पन को भी नहीं बताना होगा ये सच जानने के बाद हमारे पास बस एक ही रास्ता है हमें यहां से भग ना है ज़ौर्ज जो यह कह रहा है वो ठीक ही कह रहा है कम सिका हम हमारी जान तो बचएगी तो हमारे इस सफर का मतलब क्या रहेगा कितने प्रॉब्लम्स जेले जो समय सैम के दिमाग से गायब हो चुका थे उसे वापस लाना है हमारे सैम का एक्सिडेंट हुआ था और वो जगह यही थी अब यही सैम की यादों को वापस लाएगी अब हमें यहीं से शुरुआत करनी होगी अब हम तीनों बिल्कुल पीछे नहीं हटेंगे पर जॉर्ज हम अगर तुम्हें डर लगता है तो तुम लोग यहांसे जा सकते हो मुझे अपना पुराना सैम चाहिए पर कैसे क्या हम इसे मुम्किन कर सकते हैं नहीं हम इसे नहीं कर सकते पर एक इंसान अगर चाहे तो यह मुम्किन है मलिका यह वो ही कर सकती है ये हमारा जॉर्ज उस लड़की से कितने देर से बात कर रहा है एक लड़की के वापस ना आने की वज़ा से वो विरप्पन हम सबका सर काट देगा पर लगता है कि ये खेल दो लड़कियों के गायब होने से ही खतम होगा चुप कर ना जॉर्ज आजा मलिका कह रही है ये जगा आर्थी को बहुत पसंद थी इस मूर्थी के सामने सैम ने आर्थी को हार पहना आया था लगता है माता की मूर्थी से सैम की यादाश्ट वापस आ सकती है पेवकुफ वो माता नहीं देवी है हाँ हाँ वही पर यादाश तो आ जाएगी न चलो चलते हैं इस मूर्थी से यादाश नहीं आएगी लगता है कोई और मूर्थी खुजनी पड़ेगी कमान रुक जाओ ये कौन है कोई जोकर वीरभ पनाईडू यहां का जमीन दार है अब ये बताओ ये लोग कौन है ये लोग भाईया के महमान है यहां मदद करने आए वजया क्या है वो मेरी शादी है ना इसलिए ये मेरा होने वाला दुला इनका नाम नाईकर है सब फिक्स हो गया हाँ हाँ लगबग हो गया मैं यहाई ने मंदर दिखाने लाई थी क्या शादी की बात तुमने सब को बता दी है क्या शादी की बाद तुमने अपने घर वालों से बताई है या नहीं? नहीं विरप्पा जी हम यहाँ पर जल्दी जल्दी आए हैं बाद में चिटी लिखकर सबको बता देंगे कैसा रहा? चलो बहुत अच्छा हुआ वो लोग आ गए वो भी बिना बताए मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं मिलते हैं लेक्स गो आर्थी यह विरप्पन जो बार बार बात कर रहा था वो कोई खाने की चीज़ है क्या? चुपकर मलिका तुमने क्या क्या खिया? उससे पीछा चुडाने के लिए कुछ साल पहले उसकी बड़ी तबना थी कि वो मुझसे शादी करे अब कुछ सिनों तक मुझे नहीं लगता कि वो मुझे परिशान करेगा मैं तो खामखा डर गया था पर अब कोई डरने वाली बात नहीं है इसने कह दिया अब हम भाग जाएंगे ये उसने मजाक किया होगा पर मैंने सीरिसली लिया पता नहीं क्यों जब भी मैं इसे देखता हूँ कुछ-कुछ होने लगता है अरे टोनी तू हमारे पपा को फोन करके बोल दी कि हमारे लिए चार कबरे खुदा ले ज़्यादा जगा की जरुरत नहीं है क्योंकि शरीर के उपर सर नहीं रहेगा अरे यार हो सकता है तुम लोगों को ये मजाक लग रहा हो पर हमारा संयुक्त परिवार हमारी परंपरा हमारी संस्कृति यही है तुमने दोनों माता जी को देखा भले ही शरीर से अलग हूँ लेकिन दिवाक से एक ही है हमारी छोटी माता जी के दो बच्चे हैं मलिका और चंद्र राजन मै राजराजन और मेरे भाई देवराजन बड़ी माता के बेटे हैं और हमारी बहन का नाम है आर्थी क्या ये आर्थी हमें महाभारत की कहानी सुना रहा है चुकर कैसे कहूं कि मैंने तुम लोगों को यहां क्यों बुलाया है पर ये गुरू जी का ही आदेश था जैसा कि तुम लोगों ने अभी बताया कि आर्थी यहां केस दिन आने वाली है वो अमावस का दिन है अमावस के दिन कोई नया विक्ति घर में नहीं आता हमने इसके बारे में बहुत कुछ सोचा कि हमें क्या करना चाहिए हमें कोई विकल्प नहीं मिला यह अमावस का दिन आगे नहीं बढ़ सकता क्या बे वकूफ अमावस केसे आगे बढ़ेगा हमें उसे अमावस के दो दिन पहले बुलाना होगा इसी लिए तुम्हें यहां बुलाया गया है पर ये तो मुमकी नहीं है पर क्यो क्योंकि राजा जी वो तो पहले भी यहां चुकी है ना इसकी बात भी सही है फिर हम उसे जल्दी बुला लेते हैं नहीं वो रास्ता काफी लंबा और तेड़ा है ना उसे बोलो कि लंबे रास्ते से नहीं सीधे रास्ते से आए अब तो कुछ बोल बोल सकते हैं पर अगर हमन को बदलने के पीछे क्यों पड़ा है तू कुछ भी हो लेकिन अवावस से पहले मुझे आरती यहां चाहिए हमने फैसला सुना दिया अगर मुझे मेरे सर कटने का खत्रा नहीं होता तो मैं इन सभी की ऐसी की तैसी कर देता सच में भाई तू रहने दिन नहीं तो लेने के देने पड़ जाएंगे पर हम सबको मिलकर इस अमावस्या का कुछ करना चाहिए मैं तुझे मार दूँगा मुझे पता है यह अमावस क्या होता है बेवकूफ भाई तू पॉजिटिव सोच इसी बात को हम दूसरे तरीके से बोल सकते हैं हम कम से कम अमावस तक सेफ हैं अमावस तक हमसे कोई भी आरती के बारे में नहीं पूछेगा तो उस समय तक हम लोग यहां मज़े से रह सकते हैं और इसी समय में हम निकलने का तरीका निकालेंगे अबे सैम, इसके दिमाग में कुछ और चल रहा है जब से इसने उस मलीका को देखा है न मुझे लगता है इसका यहां से जाने का मून नहीं है अब यहां कुछ नहीं होगा देखना, अगर वो तैयार है तो मैं क्या करता हूँ भले ही वो विरप्पन अपनी सेना के साथ मेरे सामने क्यों ना आ जाए पर मैं उसे लेकर जाऊँगा भाई, लगता है हमें जल से जल यहां से निकलना चाहिए यह लोग सारा घर जलाने वाले हैं बेवकूफ यह लैंप और दिये सजावट के लिए जलाएगे हैं इससे लाइट बेटी भी बचते है तुम लोग अब तक सोए नहीं है अम सोते नहीं है यह सब यहां पर क्या हो रहा है आज कार्तिक है आज बहुत बड़ा जशन होता है और अज पूरी रात यहां एक भी औरत सोती नहीं है अच्छा, यह तो बड़ी अच्छी बात है आज कार्तिक है ना इसलिए बहुत खुश हो रहा है यही यह कह रहा था यह लोग ऐसे क्यों जा रहे हैं कोई वाट्स अप नंबर है क्या चलो हम भी मज़ा लेते हैं अब एक कोनी मारूंगा तुझे यहां प्ले देखने आया है चल मैं तुझे प्ले दिखाता हूं यह सब क्या है यह जवान लोगों का जेशन है क्या सुन अगर नीचे से देखेंगे तो मज़ा आएगा ही जॉटन बोल रहा हूं प्रॉबलम हो जाएगी भाई इस आइटम डांस के बाद मलीका का प्रोग्राम है चल चल कर देखते हैं अगर किसी ने तुमें देख लिया ना तो आखे निकाल लेंगे अंदे होने से अच्छा ये है कि ऊपर चल कर चुपचाप सो जाते हैं हाँ ये ठीक रहेगा इस बेचारे को देखो बेचारा सोते हुए चल रहा है भाई तु समझा नहीं? नहीं इसे निन में चलने की बिमारी है सच में? तेरा बाप निन में चलता होगा मैं ध्यान में चल रहा हूँ मुर्क लगता है इस गुरू का ध्यान अलगी है भाई ये बेचारा इसलिए ध्यान लगाने की कोशिच कर रहा था ये कोई भी बिमारी बिमारी नहीं है ये सब लड़कियों का डांस देखने का बहाना है भाई ये तो अच्छा है सोते सोते उसकी आँख नहीं निकाली जाएगी इसलिए वो सोने का बहाना कर रहा है सुनो, हो गया, चलो जॉर्ज हमारे ग्रूब का पाखंडी भाबा है क्या मैं तुम लोगों को याद हूँ बिल्कुल, तुम वही हो जो हमें मंदिर में मिले थे तुम्हें पता है मेरा बाप को नहीं जब आपको नहीं पता है तो हमें कैसे पता होगा अगर आप चाहे तो हम पता कर लेंगे मैं तुम सब को गधा लगता हूँ नहीं ऐसा नहीं है घजो के सिंग नहीं होते हैं तुम मेरे प्यार का यार बनना चाहता है उससे तुशादी करने आया है मैं तुझे शूट करने वाला हूँ बोल क्या करेगा सब्सक्रां कि और अब क्या करें अब हमाने पास एक लासता एंगी इसके पैर पर किरकर माफी मांग लेते हैं बिल्कुल नहीं यह पना कि यह मार दू को ले यह आप मैं अपमें मार देंगे उससे क्या होगा देखें हम नाग्राज विरपन की आदमी हैं कैसा हमें मारने के बाद मैं देखता हूँ कि आप कैसे शांती से यहां बैठते हैं हम सारी बाते उन्हें बताएंगे हां हां गले अगर मुझसे अगली बार इतनी बात की तो मैं बिल्कुल माफ नहीं करूँगा समझा है इन लोगों को अंदर ले जाओ भाई लगता है यह लोग हमें घुमा घुमा कर मारेंगे अच्छा एडिया था कुछ और नहीं के सकता था मुझे लगा यह विरप्पन का नाम सुनकर डर जाएगा यह भी सर काटने में एक्सपर्ट है यह लोग काटेंगे नहीं सीधा खीमा बना देंगे इसके हाट में तुम सब लोग बाहर जाओ अब जो फैसला हो गया वो बिल्कुल नहीं बदलेगा कैसा फैसला ओहो बहुत जल्दी भूल गये तुम लोग तूने ही काधाना की मेरी शिकायत नाग राजा विरपन से करेगा वो फैसला ओहो फैसला हाँ वो मैं बता दूँगा उनसे कुछ मत कहना मैंने उनका नाम चुराया है अगर उन्हें पता चला तो वो मुझे कुट्टे के पट्टे से मारेंगे वो मुझे मार देंगे बचपन से मैं उनके नाम से डरता था जब भी वो मेरे सपने में आते थे मेरी पैंट गीली हो जाती थी मैं किसम इससे बोलो ना यह रो क्यों रहा है मैं मलिका से बहुत प्यार करता था और इस दिल में यह बात उस विरपन को नहीं पता थी क्योंकि मैंने डर के मारें नहीं बताया चलो तुम्हें एक और सच बात बताता हूं वह मैं ही हूँ जिसने मलिका को पहली बार नहाते हुए देखा था यह सच है कि विरपन मेरे चाचा का बेटा है विरपन जब भी किसी को मारता है तो रिष्टेदारी नहीं देखता इसी वज़े से मैं चाहता हूँ कि तुम लोग मेरी मदद करो शायदी के बाद तुम तो बज जाओगे लेकिन वो मुझे नहीं छोड़ेगा मुझे मार देगा बाई टूटे दिल चुप हो जाओ मेरे कहने का ये मतलब बिलकुल भी नहीं था मैं टूटे दिल का दर्थ समस्ता हूँ इसलिए मैं तुम्हें एक सच बताता हूँ हमारी शादी अभी फिक्स नहीं हुई है मलिका ने अच्छली आपसे जूट बोला था सच तो ये है हम दोनों प्यार करते हैं लेकिन विरप्पन को यसा पता नहीं है ये बात सिर्फ हमें और आपको पता है उस विरप्पन का दिल जीतने के लिए हम लोग यहां पर रुके हुए हैं ये प्यार का मामला है ना इसलि लोग अब जा सकते हो मैं तुझे देख लूँगा मैंने कभी रोता हुआ विलन नहीं देख लोग मेरे साथ चलो रुक जाओ साथ अब एक गंजे गिराएगा अरे अब जानते हैं मैं यहां क्यों आया हूँ भाईया मुझे एक समाचार की खबर मिली इसलिए सोचा कि आपसे पता करने आ जाओं कैसा समाचार भाईया आपको पता है यह लोग यहां क्यों आये हैं सुनकर चौकिये गामत यह लोग यहां शादी करने आये हैं यह बताना मैं तुम्हें भूला नहीं था सोचा वक्त आने पर बता दूँगा फैसला लेने में थोड़ा वक्त तो लगता है न आप सब जानते हैं क्या यही समचार बच्चे एक दूसरे से प्यार करते हैं फिर इसमें भला मैं क्या कर सकता हूँ इसे लिए मुझे ये फैसला लेना पड़ा भाईया मुझे ये बिल्कुल भी मन्जूर नहीं है तुम्हें पता है ना एक बार फैसला लेने के बाद मैं उसे बदलता नहीं हूँ मैं जानता हूँ कि तुम्हें इस महल से बहुत प्यार है इसलिए तुम बरदाश नहीं कर पाने इसका मतलब सब कुछ पहले से हित्य हो चुका है हाँ, आमावस्या से पहले अमारी संस्कृति और परंपरा के अनुसार दोनों की शादी करा दी जाएगी बल्लिका, भाई को भूक लगी होगी इसे, कुछ खिलाओ भाईया, जरूरत नहीं है, मेरा पेट पहले से ही भर चुका है ये मुम्किन नहीं है अब शादी हो जाने के बाद ही, अब तुम अपने महल में जा सकोगे शादी में तुम्हें भी तो हाथ बटाना है वो किसलिए, अब तो सब कुछ खत्म हो चुका है अब ही मैं चलता हूँ, मुझे कुछ और फैसले लेने बाकी है मलिका की मा देखा, आपको हमारी शादी की देखने करनी है भाड में जाओ, जब तक मैं जिन्दा हूँ, तब तक इस शादी में अपना मूने दिखाऊंगा इसका दिमाग हेल गया है अपनी शादी तक मुझे एक और मौका दे दो भाईया, प्लीज मलिका का दिल जीतने का एक मौका तो देदो, मैं तुम्हारे पैर पढ़ता हूँ, अगर उसका दिल नहीं जीत पाया, तो तुम उसे ले जाना, ठीक है, प्लीज, प्लीज ऐसा है तुम्हारी कसम थेंक यू, चलता हूँ, मलिका मैं आया मलिका, रुक जाओ, वो आदमी मान गया है, मान गया है किस बात के लिए? हमें करीब आने देने के लिए उसने मुझे एक और मौका दिया है क्या अंकल, आपकी उमर हो चुकी है और ऐसे परिस्तिते में कोई लड़की अपना फैस्टा नहीं बदलेगी अरे मलिका, कैसी परिस्ति थी, कैसा फैसला, मलि, मैं आ रहा हूँ कल आर्ती को यहां पहुच जाना चाहिए, कल के बाद हम आवस शुरू हो जाएगी यह फिर से हम आवस पर आ गया, इस बुढ़े के सोई यहीं क्यो रुकी है चुप करके खड़ा रहे हमें आज सही शादी की विवस्ता करनी होगी, गुरू जी की बात सुनी न, अगर वो आने वाली है, तो हमें विवस्ता आज करनी होगी भाई, तू कुछ बोलना क्या हुआ, क्या बात है अब हमें चुपाना नहीं चाहिए, इन्हें सच बता दे यह शर्मा रहा है, यह शर्मा नहीं रहा है, इसे डर लग रहा है, मैं जानता हूँ मैं बोलता हूँ न, अब बोलने को बचा ही किया, सबको वैसे भी पता चलने वाला है क्या पता चलने वाला है, वो हम यह बोल रहे थे कि नहीं, मैं बताता हूँ, वो अभी सो किलोमेटर दूर है, वो इधर आ रही थी, पर आचानक उसे उल्टिया शुरू हो गई हाँ, उल्टिया? हाँ, आरती तीन मेने के गर्ब वाती है इसलिए सफर के बीच में उसे अराम की जरूरत पड़ गई अगर जरूरत हो तो वो गर्ब वाली बात कैंसल कर दो मुझे गर्ब वाती नहीं कहना चाहिए था क्या कहा तुमने, वो गर्ब वती है? मेरी जानकारे की बिना कौन गर्ब वती है? और किस से? तुम लोगों ने सुना नहीं का इसने क्या का? इस महल में एक बच्चा जन्र लेने वाला है क्या? मेरी मली का गर्ब वती हो गई? मैं ये बरदाश्ट नहीं कर सकता माई वाप, हमसे गल्ती हो गई? अगे से ऐसा नहीं हो ये सब गल्ती से नहीं हुआ, जान बूच के किया है मैं यकीन से कह सकता हूँ, इसे अभी खत्म कर दो मारना मत, गल्ती से हो गया एक लड़की को गर्वती कर दिया गल्ती से भाईया गोली मार दो बस करो भाईया तुमने कहा कि इस महल में एक बच्चा जन लेने वाला है इसका महत्व जानते हो तुम ये तो हमारे और इस महल के लिए खुशी और जश्न की बात है भाईया ये क्या कह रहे हैं आप तुमें तो गर्व होना चाहिए किस बाती है सब को सोचित कर दो जश्न अब रुकना नहीं चाहिए उसे जोर शोर से मनाया जाए पहले पता होता कि इस जगा को ये लोग डिलिवरी वाट बनाने पर इतना खुश होंगे तो मैं पहले ही बोल देता कौन बेवकूफ ये सुनकर खुश होगा कि उसकी बेहन शादी से पहले ही गर्वती हो गई है ये गधे इस बात का जश्न मना रहे है इस सब क्या है? रिपब्लिक डे है क्या? पहले तो तु इन्हें साधारन लड़की देने वाला था ना अब गर्वती लड़की कहां से लाएगा बोल इस केस में हमें किसी गर्वती लड़की को ढूड़ना होगा अफे चुपकर ये आदमी यहां क्यों बैठा है? बच्चे के जन की खुशी में ये लोग जश्न मना रहे हैं मलिका को गर्वती करने में ये भी जिम्मेदार है ये कैसे हो सकता है? मली, तुम मुझे भी इसका हिस्सा बना सकती हो मैं बुरा नहीं मानूगा मली मैं खुले विचारों का हूँ मैं तीसरी पाठी बनकर हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा प्लीज ये क्या पकवास कर रहे हो आप? घटवती करने में बस एक इंसान से मितार होता है और वो वही है अच्छा तो ये बात है विरप्पन को हमने वादा तो कर दिया है जब उसे आर्थी के बारे में पता चलेगा तो क्या होगा? जोर्ज, अब बात हमारे हाथ से निकलती जा रही है अब तुम उनके आगे और क्या-क्या जुट बोलोगे? तुम लोग परिशान मत हो हम हस्ते खेलते अपना वादा पूरा करेंगे हम आर्थी को वापस लाएंगे पक्का पर कहां से? तुम कैसी पागल जैसी बात कर रहे हो हमें तो ये भी नहीं पता कि वो जिन्दा है या मर गई पता है पर उससे पहले तुम लोगों को कुछ जरूरी बात जाननी होगी हमने जो कुछ भी सुना वो पूरा सच नहीं था दोस्तों के साथ सैम चंद्रागिरी से हॉलिडे करके वापस चला गया था उसके अपने मनिपाल कॉलेज में आरती से उसका लव मेटर सैम ने उस दिन ही मुझे बताया सैम का आरती के लिए प्यार की हद मेरे समझ में आ चुका था और बाद में मैं ही वो था जो सैम को रतनागिरी छोड़ने गया था फिर एक दिन मुझे सैम की कॉल आई चंद्रागिरी से उस वक्त काफी रात थी जोर्ज, तु मेरा पहारी के पास इंतिजार करना जब तक मैं वहाँ ना पहुँच जाऊँ, मेरा इंतिजार करना मैंने बुरी रात उसका इंतिजार किया पर सैम नहीं आया उसके दो दिन बाद ही मुझे मेरे कॉमन फ्रेंड से पता चला कि कि सैम मनिपाल कॉलेज में एड्मिट है कुछ अच्छे लोग उसे वहाँ के लोकल हेल्थ केर में ले गए थे क्योंकि मेडिकल कॉलेज सेफ नहीं था इसलिए अच्छे इलाज के लिए मैं सैम को अपने पास ले आया डॉक्टर सैम को ठीक करने के लिए उसके ट्रीटमिंट में लग गए पर उसकी यादे उसके दिमाग से धीरे-धीरे जाने लगी मैं अपने मन में यही सब सोसना रहा कि आखिर में सब ठीक हो जाएगा पर उसके छे मेने बाद एक दिन अचानक आरती दिखी मूंबई पुने हाईवे पर मैं शांति ग्राम में डॉक्यमेंटरी बनाने गया था आरती ने सोचा था सैम मर चुका है पर सच जानने के बाद उसने ठान ली कि उसे सैम से मिलना है पर आरती सैम को अपने पास्ट का कुछ भी याद नहीं बलकि आरती तुम भी नहीं मुझे यकीन है कि वो मुझे पहचान लेगा क्योंकि हमारा प्यार सच्चा है पर आरती की आशा निराशा में बदल गई सैम ने आरती को नहीं पहचाना यकीन से तो नहीं कह सकता बट पॉसिबिलिटी जदैर आरती से शादी के बाद जब दोनों साथ में रहेंगे उससे हो सकता है कि सैम अपनी यादों को संजो ले मा जी ये फैसला आपको ही लेना है मा ने उनकी बात मान ली इसलिए सैम और आरती की शादी का फैसला लिया गया पर सैम के दिमाग में उस वक्त एनी आ गई इसलिए उनकी शादी नहीं हो पाई फादर ये कैसे मुम्किन हो सकता है मैं वहां खड़ी आइनी से शादी करना चाहता हूं जोर्ज फिर हम आरती को वापस लाकर यहां से निकल क्यों नहीं जाते हैं ये मुम्किन नहीं है जब आरती के साथ सैम ने भागने की कोशिश की तो उस वक्त कुछ और भी हुआ था से जोर्ण नहीं एका साथ अ कुप जल्दी आए बेट वेटो इसमें साम जल्दी गरो जल्दी नही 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 आरती खानृरो फ रिस भाइब पुष्यो को बाइब र्भी रभी तुपन मु yap Effectiva चयूरो झ psychic के वेप्स भाइब बेप्स पूत बुचए, रजम अश्के पास पास आर्दी सह फबने की यह पता था कि वो सैम को क्यों मरना चाहते थे पर आर्थी को उन लोगों ने क्यों नहीं बचाया इसका मतलब वहाँ कोई तो चाहता था कि आर्थी जिन्दा ना बचे वो वहाँ मौजूद था पर कोई भी उसे पहचान नहीं सका उस दुश्मन को और कई दिनों बाद भी उसका पता नहीं चला आर्थी की जिन्दगी यहां सेफ नहीं है अगर मेरा शक्स ही है तो वो एक ही आदमी है और सैम उसे जानता है और इसी वज़ा से सैम की आदाश थाना जरूरी है उसके लिए हम कोशिश तो कर रहे हैं ना अब हम क्या करेंगे अब यहां पर एक ही पॉसिबिलिटी बची होई है आज चंद्रगिरी के तहवार का आखरी दिन है आज से छे साल पहले उस रात जब सैम के साथ वो हाद्शा हुआ वो उसे आज भी फील होना चाहिए ये तुम क्या कह रहे हो तुम लोग भरोसा रखो अब अपना वक्त आएगा आज राज जब महल के सारे लोग प्रातना करने मंदर जाएंगे हम मलिका को लेके भाग जाएंगे जोश तुम्हें लगता है मेरे भाया इसके बाद शांत रहने वाले हैं नहीं पर हमारे पास इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है भाई मलिका के साथ चंद्रगरी छोड़ने के लिए सैम मानेगा हमें उसे मनाना होगा पॉली चाहे हमें कुछ भी हो जाए सैम को मनाना होगा जोर्ज ये सब क्या बखवास कर रहे हो तुम तुमने सुना नहीं मलिका नहीं हमें क्या बताया था सबको जानते हुए भी तुम एक और मुसीबत मूलने रहे हो यही तुम्हारा प्लैन है मलिका ने आर्ति को छोड़ने के लिए कहा था तब तुमने उसके बात मानी थी उस वक्त तुम्हारा प्यार ज़रूरी था आज मेरा ज़रूरी है यह काम ने करेगा मैं इसे नहीं मानता हम जैसे आयते वैसे ही लोट जाएंगे सिर्फ और सिर्फ हम चार यह कहने का हग तुझे किस ने दिया हम यहां इसके लिए नहीं, तुम्हारे लिए आये हैं मेरी बात को समझो, बिना मलीका के तो हम चले जाएंगे, लेकिन क्या यह उसके बिना रह पाएगा, हम इसे यहाँ पर छोड़ कर नहीं जाएंगे. भाई, तुम लोग समझने की कोशिश नहीं कर रहे हो. सैम, अगर हम आरती को वापस नहीं लाए तो वो विरप्पन हम सब को मार देगा, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है. सैम, आज रात हम चारों को इस महल से किसी भी हाल में निकलना होगा, मलीका के साथ. अब थोखे बाजो, तो ये है तुम्हारा प्लान, अब मैं देखता हूँ तुम लोगों को, भाया, भाया जी, भाया जी, भाया, भाया, जब तक वो सच्छाई विरपन को बताए, हमें यहां से निकल लेना चाहिए. चंद्रा, यहां जो हुआ उसे अंत करने का वक्त आ गया है, जाओ, जो भी तुमने बताया, अगर वो सच निकला, तो कल सुबह तक, चार लाशे तुम्हें चंद्रगिरी में तैरती नजर आएंगी, जाओ. आएंगी, चुम्हेंगी, झाओ. पीछे आ रहे हैं तेस्ट पुरतेस सभाई आपने सभाग के चलाओ भागो जल्दी इस तरफ पकड़ो ही नहीं बाता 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 बा प्खर भुग्झा है रुट अुग्झा उुग्टा है बुटा है खाओ रख रखोंने के जुड़ पर फोंने जुड़ कर दो खुड़ कर फ्सके पाने कि ए्सके आगके प्सके एड़ बाओ कुण तो धू़ कि एड़ ऑग कर दोूब मेड़ार कि उना झाला है। हild हए कर गखर को कर दिटको दो हए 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 हाँ प्हें प्वजयारी नाड़िए जाली नाड़िए प्हें प्हें ए्योंअनाा उनलाॉ झाली नाली नाली जाली यर उनलान उनलाइ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु आपको गलत फैमे हुई है हम यहां से किसी को भगाना नहीं चाहते हम दोनों के बीच में कोई भी रिष्टा नहीं है आप गलत समझ रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं है यह सब ऐसे खतम नहीं होगा जोर्च यह निजान उसने क्या किया तुम्हें पता है सब्सक्राइब अगर तुम्हें मार नहीं है तो पुझे मार दो पर उसे छोड़ दो उसे बचार नहीं है उसे इस तरह से नहीं बचा सकते सैम मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता था मेरा शिकार वो थी अगर वो नहीं बचेगी तो उसका खिताब मलिका को मिल जाएगा फिर इस सामराज्य की हर चीज़ पर सिर्फ एक इनसान का अधिकार होगा वो है नागराजन जो मैं हूँ अब चंदरगिरी को तेरी कोई सरुवत नहीं है मार दो इस कमीने को हुआ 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 ह तुम ऐसा कैसे कर सकते हो जिसे तुमने अपने हाथों से पाला पोसा उसके साथ ऐसा किया अब तुम पर कोई रहम नहीं किया जाएगा सजा जरूर मिलेगी उसकी कोई जरूरत महीं है मेरी वज़ा से यह पहले ही बहुत परिशान है बस हमें जाने की अनुमत ही दें अरे रुक भी जाओ हम दोनों में काफी गलत फैमी हो गई थी मैं तुम्हें दुश्मन समझ कर तुम्हारे साथ गलत पेश आया मुझे माफ कर दो क्या हमारी शादी हो सकती है ऐसा है फिर इसके पेट में पल रहा है बच्चे का क्या होगा उसे मैं जर्स कर लूँगा भया जे ऐसे कजिन्स पर हमें गर्व है थारकु गिन्गिन काटु में रात दिन तेड़ मिना मनी अधोरा है